नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेन धमसर्मार सुभा उठकर दर्वाजा खोलते ही क्या करी ऐस घर के महलाएं ऐसा काम कि जीवन में कभी कोई परिसानी ही ना आए अर्थिक तंगी ना रहे जी हैं दोस्तों कुछ ऐसे काम होते हैं जो सुभा सुखर उठने के बाद दर्वाजा खोलते ही मुख्य दर्वाजा आप कुछ ऐसे काम करें जिनको करने से आपको तरक की पाने से कोई नहीं रोक सकता हलांकि आपको सुणकर थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन यह सच है घर में जो आपका मुख्य दर्वाजा होता है उसका काफी बहत्तो है जैसे हमारे बास्तू सास्त में भी कहते हैं बाकी पूरे घर का दर्वाजा जैसा भी हो लेकिन घर का मुख्य दर्वाजा तमाम दर्वाजा से सबसे बड़ा और दो पल्ले वाला होना चाहिए यानि सि मुख्य दर्वाजा होता है, वहीं पर से तो मालग्छ में आएँगी न? तो बास्तू सास्त के अनुसार घर का मुख्य दर्वाजा सही इस्तिती में सही दिसा में भी होना चाहिए। जो आपके जीवन में सुख, सांती और सम्रिद्धी लाता है। तो दोस्तों चाहे आप कै कैसा भी घर बनाए हो कैसा भी दर्वाजा हो लेकिन इसी में एड़ेस्ट करना होता है क्योंकि घर तो लोग एकी वर बनाते हैं बार बार तो बनाते नहीं है अब चलिए हम यह बतलाएं कि महिलाएं घर की दर्वाजा खोलते ही क्या काम करें कि जीवन में परिसानिया कम और जादा आए घर की महिलाएं सुभा सोकर उठने के बाद अपने मुख्य दरवाजा के दोनों चौकट में थोरा थोरा जल जरूर डालें और ये जल अगर गंगा जल हो तो अतियुत्तम है वरना आप पूजा वाले लोटा में कोई भी जल रख सकते हैं आप रात में ही इस जल को संभाल के रख लें ऐसे जगह में कि सोकर उठने के बाद आप दोनों साइट चौकट में डाल दें थोरा थोरा डालना है इससे घर की पवित्रता बनी रहती है और सुक्सम्री धी भी आती रहती है दोस्तों दूसरी बात सनी बार और रभी बार के द कराता है लेकिन क्या आपको पता है सनी बार और रभी बार के दिन जाडू लगाने के पहले दो बाल्टी पानी डाल दे या दो मघी डाल दे फिर जाडू लगाए यानि जाडू पहले नहीं लगाना है पहले पानी डाले फिर जाडू लगाईए सनी बार और रभी बार के दिन ये उपाई जरूर करें आप चाहें तो नित्ते दिन भी कर सकते हैं क्योंकि ऐसा कहा जाता है हमारे सास्त्रों में ऐसा वर्णित है अगर कोई ब्यक्ति आपके उपर जादू टोना टोटका किया है तो वो वापस उसी के पास चला जाएगा और मा लक्षमी आपके घर रहेंगी दूसरी बात आप अपने घर के दर्वाजे पर पीला लाल मरून इस कलर का पेंट करवा सकते हैं या पेंटिंग बेगर लगा सकते हैं लेकिन याद रखिएगा सो समझकी कीजिएगा किसी बास्तुबित से अच्छे से सला लेकर हम बात कर करें हैं यह तो हमने बतलाया मुख्य दर्वाजे पर सोके उठने के बाद दोनों चोखट में जल डालना है और सनी बार और अविवार को खास कर आपको मुख्य दर्वाजे के बाहर जो होते हैं द्वार महां पर जल डाल देना है जाडू लगाने के पहले आप घर में लगाना है अगर आप इस नमक मिलेवे पानी में एक चुटकी हल्दी भी डाल देते हैं तो आपका ब्रस्पती भी मजबूत होगा और घर में लक्षमी आसानी से आएंगी दोस्तों आप अपने मुख्य दर्वाजे पर हम मुख्य दर्वाजे पर ही आते हैं क्योंकि इसका बहुत महत्व है सौमबार के दिन आम के पत्यों का बंदनौर लगवाये आप रसी, सूता, किसी चीज के सारे आम के पत्यों का एक एक पत्ता अला कर लिए डंठल में बान बान कर बंदनौर कुद भी तियार कर सकते हैं उसे बान दे और हर सोंबार को इसे चेंज करें पहले वाला निकाल के बाहर डाल दें एनिमर लोग जानवर लोग खा लेगा कोई दिकत नहीं है ऐसा करने से आपके जो घर में आप लोग रहते हैं स्वास समस्या नहीं होगी और ब्रहस्पती बार के दिन अगर आप धन चाहते हैं तो ब्रहस्पती बार के दिन असोग के पत्तों का बंदन बार लगाएं ठीक उसी प्रकार असोग के पत्तों का बंदन बार लगाने से धन की कमी नहीं रहती है और सोंबार के दिन आम के पत्तों का बंदनवार लगाने से स्वात समस्या कभी परिसान नहीं करती है आप चाहें तो सोंबार के दिन आम के पत्तों का बंदनवार लगा लें गुरुवार के दिन असोग के पत्तों का लगा दें और ऐसे ही चेंज करते रहें ये भी उत्म रहेगा दूसरी बात गनेज जी की तस्वीर अपने मुख्य दर्वाजे पर जरूर लगाए लेकिन लगाएंगे कैसे बाहर की ओर से गनेज जी नहीं लगाईएगा क्योंकि गनेज जी के पीठ में दर्डरता का आवास होता है और दर्डरता अगर आपके घर के अंदर आ गई तो बहुत परिसानी होगी इसलिए जब भी लगाईए मुख्य दर्वाजे की अंदर की ओर से दर्वाजे के ठीक उपर गनेज जी की तस्वीर लगाईए जैसे कि उनका पीठ बाहर की ओर हो अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं मुख्य दर्वाजे पर टाइल्स लगा लेते हैं गनेज जी लक्षमी जी के उनकी पीठ अंदर की ओर चलिया ही बाहर से अपने लगा दिये ऐसा आप मत कीजे अगर है तो फिर आप तो तोड़ना नहीं है इसलिए अंदर की ओर से भी एक गनेज जी चिपका दे ये उत्तम रहेगा अपने घर में पूरे घर में जहां तहां देपताओं की तस्वीर ना टांगे एक पुजास्थान वना है उत्तर पुर्व कोना में वहीं पर देपताओं का निवास रहने दे और अपने घर में बिना मतलब के पेंटिंग भी ना टांगे हिंसक जानबर के डूपता हुआ जहाज है ताज महल है नटराज है इस टाइब के में पेंटिंग टांगे ना ही जरने का पेंटिंग लगाईएगा वरना पैसे आपके जरने की पानी के तरह ही बहने लगेगा ये तो हो गई अब हम आपको आगे की बात बताते हैं आप अपने मुख्य दरबाजे के दोनों साइट स्वस्तिक जरूर बनाईए ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है नौंगुल से छोटा ही रहे सुन्दर सा खुबसूरत सा बनाईए और बनाएंगे कैसे तेल सरसों का तेल में सिंदूर मिक्स करके भी बना सकते हैं और घी में भी सिंदूर मिक्स करके आप बना सकते हैं स्वस्तिक बनाईए और स्वस्तिक के दुनु साइट दो खड़ी रेखाएं जरूर डालिएगा ये लक्षमी को बांधिती है अगर आपने यूही सिर्फ खुला छोड़ दिया स्वस्तिक को तो फिर स्री आपके घर में नहीं रहेंगी इस बात का ध्यान रखिएगा मुख्य दरवाजे के चोखट के ठीक ऊपर बीचो बीच हल्दी और चावल चावल जो अक्षत होता है उसे पानी में भिगो दे आधे गंटे के लिए फिर उसका पेस्ट बना के उसमें हल्दी पौडर मिला दें और उसी पेस्ट से गाढ़ा सा घोल से मुख्य दवार के पास कहीं जगह है तो वहां पर तुलसी का पौधा या फिर बेली चमेली का पुस्त तो आप जानते ही होंगे तो उसका पौधा आप लगाईए ऐसा करने से आपके घर में बीमारियां भी नहीं होंगी और खुशियां भी आएंगी भरबर कराएंगी एक बात का ध्यान लगाईगा अगर आपके घर के बांडरी वाल के दर्वाजे के बाहर जगह है तो आपका पौधा जरू लगाईए सत्रू कभी आपको परिसान नहीं करेगा तो हमने आपको बतलाया में गेट को आप कैसे अच्छा बनाए कि जीवन में सुकता बढ़ती चले जाए और खु नियमित रूप से सर्सों का तेल का दिया जलाते रही है अगर आपके घर में पीपल का पेड़ है प्रेम से उठा कर कहीं मंदीर या साबजनी का स्थान पे लगा दे घर में पीपल का पेड़ होना अच्छा नहीं होता वरना सनी दोस से पीडित हो जाएंगे अगर घर में च्छत पर कहीं दिवाल में कम से कम पुर्व साइट तो भूल कर भी पीपल का प्रिक्ष ना आने दे ना ही चाया पढ़ने दे वरना आपका घर दूसीत हो जाएगा और जीवन की खुसियां कहीं न कहीं धीरे-धीरे समाप्त होती चली जाएगी अपने घर में मनी पलांट जरूर लगाईए और ये मनी पलांट लगाईएगा दक्छी निसा में, धन की बरकत होती है एक बात का ध्यान रखेगा मिट्टी में मत लगाईएगा जब भी लगाईए गमले में मिट्टी भर कर लगाईए डाइरेक्ट जमीन में मत लगाईएगा ये अच्छा नहीं होता और मनी प्लांट को कभी किसी पेड का सहारा लेने मत दीजियेगा जैसे ही किसी दूसरे अच्छा होता है दोस्तों हमने आपको बतलाया था मुख्य दरवाजे के अंदर की और से गनेश जी की तस्वीर लगाने एक और बात करनी है आपसे ये जो तस्वीर आप लगाईएगा उसमें तीन मोर पंक तस्वीर के ठीक ऊपर में लगा दीजिएगा डंठल अंदर की जोड़ से कर दीजिएगा तीन मोर पंक याद रखिएगा ये बास्तु दोस्त पूरे घर का बास्तु दोस्त को समाप्त करने के लिए काफी होता है अपने डाइनिंग एरिया में भी आप एक मोर पंक का जरूर अस्थान दीजिए ताकि किसी का बुरी नजर आपके घर पर ना पड़े और आपका जीवन खुसियों से भरा रहे हम आपसे विदा लेते हैं अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो से लाब होता है तो प्लीज लाइक कर सब्सक्काइब करना मत भूलिएगा और कोई अगर और से वीदा है तो आप कमेंट कर सकते हैं धन्यवाद फिर मिलेंगे हर हर महादे के लिए आप हमारे वेब साइट ग्रैंड धर्मासरमाग डॉट कॉम गूगल सच करके आ सकते हैं वेब साइट का लिंक आपको डिस्किस्टर ने मिल जाएगा हम आपसे फिर मिलेंगे धन्यवाद